Be aware, be healthy and be happy. यदि अवेयर रहेंगे तो हेल्दी रहेंगे और हेल्दी रहेंगे तो हैप्पी रहेंगे। मैं doctor Santosh Kumar, professor of urology हूँ, एक प्रीमियर हेल्थ इंस्टीट्यूशन PGI Chandigarh में। तो एज ए यूरोलॉजिस्ट मैं prostate cancer, kidney cancer, bladder cancer, kidney stone, kidney में रुकावट, प्रोस्टेट में के कारण रुकावट, यूरिन में रुकावट या मेल सेक्स प्रॉब्लम, इन सारे चीज़ का इलाज करता हूँ। तो Prostate cancer की जब शक होती है तो प्रोस्टेट की BIOPSY की ज़रूरत होती है। तो BIOPSY कब, क्यों और क्या प्रिकॉशन लें? तो PROSTATE CANCER सब एल्डरली में मोस्ट कॉमन कैंसर है, सबसे ज़्यादा होने वाला कैंसर है एल्डरली में, इसलिए आप इसके प्रति जागरूक हैं। पीएसए कराते हैं यदि 50 साल से एबव की उम्र है और पेशाब की कोई दिक्कत है और पीएसए कराते हैं तो अर्ली कैंसर डिटेक्ट कर सकते हैं और Robotic सर्जरी द्वारा हम इसे कम्प्लीटली क्योर कर सकते हैं स्टेज वन और स्टेज टू में, क्योंकि यदि स्टेज बढ़ती जाएगी तो क्योर की संभावना कम होती जाएगी। तो प्रोस्टेट की BIOPSY कब, क्या प्रिकॉशन और कब करानी चाहिए और BIOPSY के बाद क्या प्रिकॉशन लेनी चाहिए। तो यदि पेशाब की दिक्कत है या फैमिली हिस्ट्री है PROSTATE CANCER की, 50 साल से एबव की उम्र में है, पीएसए बढ़ी हुई है और पर रेक्टल एग्जामिनेशन में कोई हार्डनेस है, नोड्यूल है, और आपको जानना पड़ेगा प्रोस्टेट एक में ब्लड सप्लाई होती है, इसके कारण पेशाब की कभी रुकावट होती है तो कभी-कभी ब्लड भी आ सकती है। तो प्रोस्टेट ग्लैंड की BIOPSY करने की ज़रूरत होती है जब पीएसए बढ़ी हुई होती है, पर रेक्टल एग्जामिनेशन में कोई हार्डनेस, कोई नोड्यूल होती है, या एमआरआई करने पे कोई एबनॉर्मलिटी होती है, या पीएसए में पेट करने में कोई एबनॉर्मलिटी होती है। तो कैसे करते हैं प्रोस्टेट की BIOPSY? ये बैक पैसेज से, टट्टी के रास्ते से, प्रोस्टेट से डिफरेंट डिफरेंट जगह से टुकड़े लेते हैं। नीडल डाल के अंदर जाती है नीडल, इस तरह नीडल जाती है टट्टी के रास्ते से और टुकड़े को काट के निकालती है। छोटी छोटी बहुत बारीक से टुकड़े होते हैं और उसकी जांच होती है। तो prostate biopsy से पहले क्या टेस्ट होती है और prostate biopsy में जो टिश्यू आती है उसको माइक्रोस्कोप पे फिर जांच करते हैं। तो पीएसए टेस्ट करती हैं, रेक्टल एग्जामिनेशन करते हैं, एमआरआई और खून का थक्का आपका ठीक से जम रहा है या नहीं जम रहा है, क्योंकि मैंने बताया प्रोस्टेट ग्लैंड एक वैस्कुलर ग्लैंड होता है, उसमें खून की नली होती है और प्लेटलेट्स का टेस्ट नॉर्मल होना ज़रूरी है और यूरिन कल्चर भी एक कराने की ज़रूरत पड़ती है।
क्योंकि इसमें एंटीबायोटिक देने की ज़रूरत पड़ती है। आप कोई ब्लड थिनर तो नहीं ले रहे हैं? यदि कोई कार्डियक प्रॉब्लम या स्ट्रोक की प्रॉब्लम के कारण ब्लड थिनर ले रहे हैं तो डॉक्टर को बताएं। हो सकता है कि ब्लड थिनर के अमाउंट को कम करना पड़े, कार्डियोलॉजिस्ट या न्यूरोलॉजिस्ट से कंसल्ट करके एक हफ्ता या पाँच दिन पहले कम करना पड़े या बंद करना पड़े। यूरिन कल्चर देखना होता है, एक एंटीबायोटिक देनी होती है और स्टूल थिनर देते हैं। स्टूल कॉन्स्टिपेशन है या एनिमा लगा के बॉवेल को क्लियर रखना पड़ता है या कुछ लैक्सेटिव रात में देते हैं जिसको खाने से बॉवेल क्लियर होता है, क्योंकि ये जांच जो होता है वो टट्टी के रास्ते से होता है तो क्लीन करने की ज़रूरत होती है। और जब पीएसएमए पेट गाइडेड BIOPSY करते हैं तो वो टट्टी के रास्ते से नहीं होता है, बैक पैसेज से नहीं होता है, वो पेरिनियल रूट से होता है, तो उसमें ये करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो जैसे हमने बताया, अल्ट्रासाउंड, एंटीबायोटिक, पर रेक्टल एग्जामिनेशन करके 12 टू 18 कोर BIOPSY लेते हैं, फिर उसको माइक्रोस्कोपी से जांच करते हैं कि प्रोस्टेट ग्लैंड में जो डॉट है, पीएसए जो बढ़ी हुई है, वो कैंसरस है या नॉन कैंसरस है। तो जो BIOPSY जो लेते हैं वो फिंगर गाइडेड ले सकते हैं, फिंगर से फील करके। अल्ट्रासाउंड गाइडेड BIOPSY मोस्टली लेते हैं, जैसे ट्रस गाइडेड BIOPSY कहते हैं, या P S M A PET guided, ये एडवांस BIOPSY टेक्निक होती है जो हर जगह अवेलेबल नहीं है, जो PGI में होती है। MRI and ultrasound fusion biopsy भी करते हैं कभी-कभी, बाकी चीज़ से यदि कुछ नहीं पता चल रहा है, कंफर्म नहीं हो रहा है तो। तो prostate biopsy एक सेफ प्रोसीड्योर है, 95-98% प्रॉब्लम में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। लेकिन कभी-कभी ये BIOPSY के बाद पेशाब में जलन, पेशाब में थोड़े बहुत खून आ सकते हैं और बुखार भी आ सकती है, क्योंकि ये BIOPSY जो लेते हैं टट्टी के रास्ते में से लेते हैं और पेशाब में इन्फेक्शन भी हो सकती है। तो कोई बुखार आती है, कोई पेशाब में खून आती है, तो आपको एंटीबायोटिक और पानी ज़्यादा लेने की ज़रूरत होती है और उससे कंट्रोल ना हो तो यूरोलॉजिस्ट से कंसल्ट करने की ज़रूरत होती है। और फीवर हो रहा हो, पेशाब में जलन हो रहा हो, कभी बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया हो या ब्लड आ रहा हो पेशाब में या सीमन में, तो इमरजेंसी में अटेंड करने की भी ज़रूरत होती है, क्योंकि एंटीबायोटिक और फ्लूइड देने की ज़रूरत पड़ती है। तो ये था हमारा इन्फॉर्मेशन prostate biopsy पे, क्योंकि prostate biopsy एक बहुत ही कॉमन प्रोसीड्योर है। यदि इसके बारे में आप जानते हैं तो दूसरे की मदद और अपनी मदद कर सकते हैं। Be happy and thank you.